Hello friends, welcome to my channel Cb'S Online Learning. NCERT की तरफ से भर्ती के लिए नई विज्ञापन जारी की गई है। इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से भर्ती लिया जाएगा। वॉक इन इंटरव्यू 25 april 2024 को रखा गया है। इसके लिए सैलरी 25,000 से 30,000 तक से यहाँ पर इसकी सैलरी दी जाएगी। NCERT की तरफ से यह जो वैकेंसी निकाली गई है इसके संबंध में संपूर्ण जानकारी आज के इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Department of education in science and mathematics, national council of education research and training यानी कि NCERT की तरफ से यह नोटिफिकेशन 8 april 2024 को जारी की गई है। इसमें system analyst के एक पद के लिए और junior project fellow यानी कि jpf के एक पद के लिए यहाँ पर आवेदन मंगाए गए हैं। प्रोग्राम का नाम है यहाँ पर राष्ट्रीय आविष्कार सप्ताह 2024-25 के लिए कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे यहाँ पर वॉक इन इंटरव्यू लिया जाएगा। यहाँ पर नेम ऑफ द पोस्ट और नेचर ऑफ ड्यूटीज़ दे दिया गया है। system analyst के एक पोस्ट के लिए यहाँ पर data collection from school, development of Google form, analysis of collected data, report generation, ये सभी जो है ड्यूटीज़ यहाँ पर system analyst की रखी गई है। system analyst के लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। कंप्यूटर साइंस या कंप्यूटर एप्लीकेशन में यहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है, computer engineering है या फिर एमएससी मैथमेटिक्स है या फिर एमएससी स्टैटिक्स है या फिर बीटेक है, बी इन कंप्यूटर साइंस है या फिर आईटी या BSc in maths statistics with 55% के साथ में है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर S C S T P H candidate को 50% यहाँ पर मांगा गया है। एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, मिनिमम यहाँ पर एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर होना चाहिए। पोस्ट ग्रेजुएट है तो और दो साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर बैचलर डिग्री वाले को यहाँ पर मांगा गया है। साथ में यहाँ पर कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए, एम एस एक्सेल यहाँ पर नॉलेज होना चाहिए और गूगल फॉर्म डेवलपिंग का यहाँ पर नॉलेज मांगा गया है। नेक्स्ट है jpf junior project fellow के एक पोस्ट के लिए यहाँ पर मास्टर डिग्री केमिस्ट्री में या फिर जूलॉजी में या फिर बॉटनी या फिर लाइफ साइंस या बायोटेक्नोलॉजी में मास्टर डिग्री होना चाहिए या फिर संबंधित क्षेत्र में यहाँ पर 55% यहाँ पर है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। 50% एस सी एस टी और पी एच कैंडिडेट के लिए मांगा गया है। डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन में यहाँ पर डिग्री या डिप्लोमा इन education होना चाहिए, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन और साथ में नेट यहाँ पर मांगा गया है। एज लिमिट यहाँ पर 40 साल रखा गया है। S C S T P W D candidate को यहाँ पर एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा।
सैलरी देख लेते हैं। system analyst के लिए यहाँ पर तीस हज़ार पर मंथ सैलरी दिया जाएगा और junior project fellow के लिए यहाँ पर तेईस हज़ार और पच्चीस हज़ार यहाँ पर पर मंथ दिया जाएगा। जिन कैंडिडेट का नेट क्वालिफाइड है उनको पच्चीस हज़ार पर मंथ दिया जाएगा और जो नॉन नेट वाले कैंडिडेट होंगे उनको तेईस हज़ार पर मंथ यहाँ पर सैलरी दिया जाएगा, यानी कि नेट और नॉन नेट दोनों यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इकतीस मार्च 2025 तक से यहाँ पर इसका टेनर रखा गया है। डेट एंड टाइम यहाँ पर दे दिया गया है पच्चीस अप्रैल 2024 सुबह ग्यारह बजे। रजिस्ट्रेशन आपको उसी दिन करवाना होगा, अपने एप्लीकेशन आपको लेकर जाना है। जो भी इसके लिए इच्छुक अभ्यर्थी हैं वे सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे तक इसके लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। ग्यारह बजे के बाद में यहाँ पर एंट्री आपको नहीं दिया जाएगा। वेन्यू यहाँ पर बता दिया गया है, board room first floor D E S M Janaki Ammal Khand N C R T Shri Aurobindo Marg New Delhi double one double zero one six. ये इसका वेन्यू है, यहाँ इस एड्रेस पर आपको जाना है और सुबह नौ से ग्यारह बजे के बीच में इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना है। उसके बाद में इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू उसी दिन लिया जाएगा। डेट है इसके लिए पच्चीस अप्रैल दो हज़ार चौबीस। अपना रिज्यूमे या बायोडाटा आपको लेकर जाना है, ओरिजिनल मार्कशीट सर्टिफिकेट सभी आपको लेकर जाना है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट और साथ में एक सेट आपको सेल्फ अटेस्टेड कॉपी भी अपने सभी सर्टिफिकेट का आपको लेकर जाना है, पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी आपको लेकर जाना है। और इंटरव्यू में जाने के लिए आपको स्वयं के खर्चे पर जाना होगा, किसी भी प्रकार का टीए या डीआई इसमें इंटरव्यू में जाने के लिए नहीं दिया जाएगा। तो भी ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कहीं और वर्किंग है, किसी और ऑर्गेनाइजेशन में यहाँ पर वर्किंग है, उनको इसमें अप्लाई करने के लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी कि एनओसी भी यहाँ पर लेकर जाना होगा इंटरव्यू के दिन। तो इस प्रकार से यह वैकेंसी निकाली गई है। अगर आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो 25 अप्रैल 2024 को बताए गए वेन्यू पर आपको यहाँ पर इस एड्रेस पर आपको वॉक इन इंटरव्यू के लिए उपस्थित होना होगा संबंधित सभी डॉक्यूमेंट के साथ में और अपने रिज्यूमे के साथ में आपको इस एड्रेस पर उपस्थित होना होगा। ये नोटिफिकेशन आप इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर भी चेक कर सकते हैं, वहाँ से डाउनलोड करके इसे पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है, जहां से आप डायरेक्टली उस लिंक पर क्लिक करते ही इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। वहां से नोटिफिकेशन आप स्वयं चेक कर सकते हैं, चेक करके डाउनलोड करके पढ़ लीजिएगा, उसके बाद ही आप इसके लिए अप्लाई कीजिएगा। अन्य डिपार्टमेंट की तरफ से भी बहुत सारे भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किए गए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Recent Uploaded Videos की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से भी आप मेरे पिछले वीडियोस वॉच कर सकते हैं। अगर आप उनके लिए भी एलिजिबल होंगे तो अप्लाई कर सकते हैं, उनकी लास्ट डेट अभी बची हुई है। और टेलीग्राम चैनल पर भी जॉब की अपडेट्स दी गई है, अगर आपने वे अपडेट्स नहीं देखे हैं तो आप चैनल ज्वाइन करके देख सकते हैं। टेलीग्राम चैनल की लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दी गई है।
आज के इस वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स। अगर वीडियो हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे चैनल पर नेक्स्ट जॉब अपडेट की वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। आज का मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।